Shut up and sit down.
गांधी चिंतन पर निबंध। गांधी दर्शन जितना पवित्र और आदर्शात्मक था, उतना ही तत्कालीन भारत के लिए उपयोगी भी था। लेकिन 21वीं सदी में यह दर्शन हमारी जीवन शैली से दूर होता जा रहा है और ऐसा मालूम होने लगा है कि गांधी जी के सपनों का भारत कहीं खो गया है। सत्य के नाम पर झूठ एवं धोखाधड़ी, अहिंसा के नाम पर हिंसा और सादगी और सत्याग्रह के नाम पर स्वार्थ, दिखावा और पूर्वाग्रह से ग्रसित परिस्थितियां देखने को मिलती है। घोटालों का देश हो जाए यह भारत, इससे बड़ा जुल्म और हो ही क्या सकता है। हिंदू मुस्लिम एकता केवल कहने की बात रह गई है। पश्चिमी शिक्षा और सभ्यता का गहरा रंग चढ़ता जा रहा है। मद्यपान हमारी सभ्यता और सम्मान का परिचायक बन चुका है। जो लोग भ्रष्ट आचरण और चरित्रहीनता के लिए बदनाम है, वे ही हर क्षेत्र में हमारे पथ प्रदर्शक एवं भाग्य विधाता बन बैठे हैं। कुपथ कुपथ जो रथ दौड़ाता पथ निर्देशक वह है, लाज लजाती जिसकी कृति से धृति उपदेशक वह है। गांधी जी के पद चिन्हों पर चलकर जहां हम गरीबी हटाकर ग्राम विकास का दम्भ भरते थे, वहीं आज गरीबी पर चिंता छोड़कर शहरी विकास पर ध्यान दिया जा रहा है। गरीबी के स्थान पर गरीबों को ही हटाया जा रहा है। आधी जनसंख्या का गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करना, भाई भतीजावाद, रिश्वतखोरी और नौकरशाही हमारे अंग भंग में शामिल है। धर्म के पर्दे के पीछे सांप्रदायिकता का जहर फैलने लगा है। धार्मिक उन्माद से हिंसा का तांडव हो रहा है। हमारी स्वतंत्रता एवं स्वावलंबन को विदेशियों के हाथों बेचा जा रहा है। बढ़ता आतंकवाद हमारी शांति, एकता और अखंडता को निगल रहा है। अब गांधी जी का अस्तित्व तस्वीरों, प्रतिमाओं व भजन तक सिमट कर रह गया है। प्रतिवर्ष गांधी जयंती पर फूल माला चढ़ाकर अपने कर्तव्यों की इतिश्री मान लेना ही हमारी और हमारे राजनेताओं की प्रवृत्ति बन गई है। हमें यह सोचने के लिए बाध्य होना पड़ता है कि वास्तव में वर्तमान परिस्थितियों में गांधी जी कोई प्रासंगिकता है भी या नहीं।
गांधी जी का सपना कुछ और था। वे पाश्चात्य सभ्यता की चकाचौंध से दूर रहकर भारतीय संस्कृति का उत्थान चाहते थे। उनके सपनों का भारत मानव कल्याण से आपूरित भारत था। उनका मानना था कि जब भी तुम्हें संदेह हो या तुम्हारा अहंकार तुम्हें परेशान करने लगे, तब तुम स्वयं को निम्नलिखित कसौटी पर परखो। उस गरीब से गरीब और कमज़ोर से कमज़ोर व्यक्ति का चेहरा याद करो, फिर खुदा से पूछो कि जो कदम तुम उठाने जा रहे हो, क्या उससे उस व्यक्ति का भला होगा? गांधी जी का तो आदर्श था, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। गांधी जी स्वावलंबन, समाजवाद, समानता, सादगी और स्वदेशी के माध्यम से ग्राम राज्य और राम राज्य लाना चाहते थे। दुर्भाग्यवश बापू का सपना साकार नहीं हो सका। गांधी के सारे सिद्धांत हमारे व्यवहार से हटकर सिर्फ ढोल पीटने भर के भर के लिए रह गए हैं। संप्रति विज्ञान और टेक्नोलॉजी प्रधान युग में गांधी जी के आदर्शों, सिद्धांतों तथा चिंतन के साथ साथ उनकी प्रतिपादित समूची जीवन पद्धति ही प्रासंगिकता के प्रश्नों के घेरे में फंस गई है। उनका विचार इस इक्कीसवीं सदी में दकियानूसी माना जा रहा है। अहिंसा रूपी ढाल टूट चुकी है। निहत्ती निरीह जनता गोलियों का शिकार हो रही है और गांधी का जीवन दर्शन सत्य की वह ढाल बन चुका है जिसे सर्वत्र असत्य की लड़ाई लड़ी जा रही है। गांधी जी हरिजन उद्धार की बातें करते थे। आज उन्हीं के देश में हरिजन इस समाज में सबसे अधिक उत्पीड़ित है। उन्हें आरक्षण के छलावे से फुसलाया जा रहा है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना के शब्दों में, गांधी नहीं रहे पर गांधीवाद घसीटा जा रहा है। सैकड़ों संस्थाएं उनके नाम पर चल रही है। सत्ता की नई पौध उनके नाम पर पनपती है। दार्शनिक उनके सिद्धांतों एवं आदर्शों की चकाचौंध फैलाते हैं, संसार को चकित करते हैं। गांधी जी का मूल मंत्र था, साधन को पाने के लिए साधन की पवित्रता की अनिवार्यता। भारतीय समाज में गांधी जी की सबसे बड़ी देन यही थी कि उन्होंने करोड़ों बेबस लोगों को आत्मनिर्भरता, आत्मशक्ति संकल्प, स्वावलंबन की प्रेरणा दी। सुस्पष्ट है कि गांधी की राजनीति नैतिक मूल्यों पर आधारित थी। बाइड आर के का तो यह यहाँ तक कहना है कि मेरे विचार से अब वह समय आ पहुंचा है जब गांधी जी द्वारा प्रतिपादित सिद्धांतों को विश्वव्यापी स्तर पर व्यवहार में लाना चाहिए। इसका प्रयोग अवश्य करना चाहिए, क्योंकि जनता वह अनुभव करती है कि इसके सिवा विनाश से परित्राण की कोई आशा नहीं है।
आज़ादी के बाद गांधी जैसे संत राजनीतिक नेता की सार्थकता ही नहीं रही। यह कथन मार्क्सवादी विचारधारा के पुरोधा ई एम एस नंबूदरीपाद का है। उनका यह कथन कड़वा तो लगता है, लेकिन यह सत्य है। गांधी ने अपने विषय में स्वयं भी कहा है, आज हिंदुस्तान में कौन सी ऐसी चीज हो रही है जिसमें मुझे खुशी हो सके? कांग्रेस बहुत बड़ी संस्था हो चुकी है, इसके सामने मैं उपवास नहीं कर सकता। लेकिन आज मैं भट्टी में पड़ा हूं और मेरे दिल में अंगार जल रहे हैं। गांधी जी अपनी नई जिंदगी को सार्वजनिक आयाम देकर, अपने दर्शन को जमीन पर उतारकर आखिरी आदमी की लड़ाई लड़ने की कोशिश की। धनी से लेकर सर्वहारा, कृषक से लेकर जमींदार, बाबू से लेकर अधिकारी, सभी के नेतृत्व का भार उठाया और राजनीतिक जगत में उनका मुकाबला करने वाला अब तक कोई पैदा नहीं हुआ। गांधी जी अपनी मृत्यु के कई दशक बाद भी लोगों के दिमाग में लिखित है, क्योंकि वे भारत के लिए उसी प्रकार थे जिस प्रकार गंगा और हिमालय। निष्कर्ष रूप में यही कहा जा सकता है कि वर्तमान परिवर्तित परिस्थितियों में गांधी दर्शन को अपनाकर चलना जहां मुश्किल है, वहीं उसे पूर्ण रूप से नकारना भी हमारे हित में नहीं है। नए विचारों के बारे में गांधी जी ने कहा था, मैं नए विचारों को कदापि नहीं रोकना चाहता, पर मैं उनका गुलाम भी नहीं बनना चाहता। यदि हम कहें वह पुराने युग में थे, उनके सिद्धांत, उनके आदर्श, उनका दर्शन पराधीन भारत के लिए ही मान्य था, तो क्या हमारा यह कर्तव्य नहीं होगा कि हम विचार करें कि आज कौन से सिद्धांत हमारे देश के लिए मान्य होंगे? शांति, सुरक्षा, स्वावलंबन, सादगी, स्वाभिमान, अहिंसा की आवश्यकता जितनी आज है उतनी तब नहीं थी। बढ़ते हुए कट्टरवाद, अलगाववाद, आतंकवाद एवं असहिष्णुता के वर्तमान युग में गांधी चिंतन आज पूर्व की अपेक्षा अधिक प्रासंगिक है। राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बढ़ती बेरोजगारी, जाति एवं नस्ल की वैमनस्यता, आर्थिक विषमताओं से उभरती आर्थिक नूतन प्रवृत्तियों एवं अस्थिरता में गांधी की राजनीति, सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक विचारधारा आज अत्यंत प्रासंगिक है, क्योंकि यह इन समस्याओं को सुलझाने में सक्षम है। हमें गांधी दर्शन के समानुकूल दर्शन करने का सदुपयोग करने का संकल्प लेना चाहिए।
वर्तमान परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए ही गांधी दर्शन का उपयोग किया जाना चाहिए। आज हमें अंधानुकरण के संकीर्ण मार्ग से थोड़ा हटकर इस दिशा में गहन विचार करने की आवश्यकता है ताकि हम उस महान पुरुष के सपने को साकार कर सकें।